Welcome to Tiwari class. तो चलिए बच्चों, इस वीडियो में आपको डिस्क्राइब करने की कोशिश करेंगे मेरे जितने भी छत्तीसगढ़ के बच्चे हैं, खासकर बाबू आपको बता दें मेरे C G D M E dot in site जिन्होंने बच्चों ने विजिट कर रखा है, बाबू आपको बता दें मेरे जितने भी छत्तीसगढ़ के बच्चे हैं, खासकर ध्यान दें कि आपकी मॉपअप राउंड की काउंसलिंग आपकी स्टार्ट हो चुकी है। अब आप लोग बोलोगे सर मॉपअप राउंड में काउंसलिंग जो स्टार्ट हो चुकी है वो क्या क्या चीज़ के लिए स्टार्ट हो चुकी है, तो चलिए हम आपको स्टेप बाय स्टेप काउंसलिंग करके दिखाएंगे। यहाँ पे M S nursing, B S nursing, post basic, आपको तीनों राउंड की काउंसलिंग आपकी यहाँ पे आपकी स्टार्ट है। चलिए हम आपको सबसे पहले इनकी प्रोस्पेक्टस पढ़ के और डाउनलोड करके दिखाने की कोशिश करते हैं। ओके बच्चों, तो चलिए हम यहाँ पे आपकी प्रोस्पेक्टस पढ़ लेते हैं। इन्होंने लिखा है कि मॉपअप राउंड के लिए जो बी एस नर्सिंग, साथ ही साथ जो एम एस नर्सिंग, जो जितने भी या post basic B S nursing, जो तीनों राउंड के भाग लेना चाहते हैं, आपको बाबू यहाँ पे बता दें फॉर कंफर्मेशन कि यहाँ पे इनकी जो आपकी काउंसलिंग आपकी निःशुल्क है, ठीक है ना। तो निःशुल्क आपको सिर्फ चॉइस फिलिंग करना है, ठीक है, निःशुल्क आपको चॉइस फिलिंग कर लेना है। चलिए, तो यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे एक चीज़, एक और भी एक चीज़ इन्होंने मेंशन किया, आप लोग बोलो क्या सर, तो मॉपअप राउंड के सभी अभ्यर्थियों को संस्था चयन करना होगा, I mean आपको चॉइस फिलिंग करना होगा। अगर आप चॉइस फिलिंग नहीं कर रहे हो, कर, करोगे तो आपकी मतलब काउंसलिंग नहीं मानी जाएगी, ठीक है। तो ऑनलाइन चॉइस करने की डेट है आपकी चौदह से, I mean आज से स्टार्ट है, चलिए कब से कब तक, तो आप लोग अठारह तक चॉइस फिलिंग आप लोग कर सकते हो, ठीक है ना। इतना पॉइंट आउट आउट हम आपका क्लियर कर दिया, आप लोग बोलोगे बिल्कुल सर सही बात है, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पे भी एक और भी चीज़ बता रहा है कि इस कॉलेज में आपकी सीट आपके बीएससी के लिए पचास सीट इसमें ऐड हुई है, तो आप लोग इस बार इस कॉलेज को भी आप लोग या एमएससी नर्सिंग के लिए आप लोग डाल सकते हो। खैर हटाइए, हम नीचे आते हैं। नीचे आने के बाद और भी बहुत सारी चीज़ आपको हम दिखाने की कोशिश करते हैं कि इन्होंने क्या है। हाँ, एक और बात, यहाँ पे सीट मैट्रिक्स भी दी हुई है। सीट मैट्रिक्स आप लोग समझते हैं ना कहाँ पे कितनी सीटें हैं, तो यहाँ पे आप लोग कैटेगरी वाइज आप लोग सीट देख सकते हो कि आपकी कितनी सीटें हैं, ठीक है ना। यहाँ पे आप लोग कैटेगरी वाइज सीट देख सकते हो। तो आपका अंबिकापुर में जो आप लोग देख सकते हो, अंबिकापुर जो गवर्नमेंट कॉलेज है, यहाँ पे कितनी सीट है, तो आप लोग नौ सीट आपकी मात्र यहाँ पे आपकी खाली है। इस प्रकार यहाँ पे अगर आप लोग देखने की कोशिश करोगे तो आपका दुर्ग में, सॉरी कबीरधाम में, यहाँ पे आप लोग देखने की कोशिश करोगे तो कबीरधाम में नौ सीट खाली है, ठीक है ना। इस प्रकार अगर हम टोटल सीट काउंट कर ले, अगर बाबू नीचे चले आए तो स्क्रॉल करके हम नीचे देखिए, यहाँ पे आप लोग हम बता दें फॉर कंफर्मेशन, बाबू यहाँ पे आप लोग देख सकते हो टोटल सौ सीट आपको यहाँ पे दिखा रहा है, देख रहे हो ना आप लोग, टोटल सौ सीट आपकी खाली है आपके Bsc Nursing के। एमएससी नर्सिंग के भी नीचे दिया है होगा, इसमें भी आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पे, यहाँ पे भी देख सकते हो यूआर में दो और आपका एसटी में आठ, ये सारे चीज़ आपको एक बार आपको अपना मिला लेना है कि कहाँ पे कितनी सीटें आपकी खाली है, ठीक है ना। इतना बात आपका कन्फ्यूजन हम आपको दूर कर दिए। तो एक बार देख लीजिए आप लोग सीट मैट्रिक्स। नीचे आपको यहाँ पे आपकी ये जो आप लोग देख सकते हो government college list seat private college list, ये आपका ये भी आपको नीचे बहुत सारी चीज़ आपकी दी हुई है, आप लोग एक बार आप लोग अपना मिला लीजिएगा कि ठीक है ना, बहुत सारे आपको इंस्टीट्यूट दिए गए हैं, ठीक है। अब आप लोग बोलोगे बिल्कुल सर, चलिए हम आपको चॉइस फिलिंग करके दिखाते हैं। ठीक है बच्चों, तो चॉइस फिलिंग करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे सबसे पहले नर्सिंग, एमएससी या पीबीबीएससी, इस पे आपको क्या करना पड़ेगा, आपको क्लिक कर देना पड़ेगा। चलिए जैसे इस पे क्लिक कर दोगे आपके सामने कुछ इस प्रकार के टैब खुलेगी।
जैसे यहाँ पे क्लिक कर दोगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको स्टूडेंट लॉगिन खुलेगा, यहाँ पे आपको इस पे आपको सिलेक्ट कर लेना है। करने के बाद आपको यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन आईडी और यहाँ पे पासवर्ड डाल के और फिर यहाँ पे आपको कैप्चा डाल के और फिर आपको क्या करना है, यहाँ पे I have read पे क्लिक करके और फिर साइन इन पे क्लिक कर लेना। चलिए हम आपको क्लिक करके दिखाते हैं। ओके बच्चों, तो जैसे आप लोग लॉगिन कर लोगे, देखिए अगर आप नई नई बार होंगे, मतलब आपने फर्स्ट और सेकंड राउंड में भाग नहीं लिया होगा, तो आपकी इस प्रकार की प्रोसेस खुलेगी। फिर आपको अपना जो भी एक तरीका का जो भी आपको मोबाइल नंबर इंटर उंटर करके आपको डालना पड़ता है, फिर आपको होता नहीं एक तरीके। ओके बच्चों, जैसे आप लोग लॉगिन कर लोगे, लॉगिन करने के बाद आपको इस प्रकार की टैब खुलेगी, लिखेगा please complete your submit application form, if you have submit submit ignore this message. तो जो नए नए बच्चे होंगे, अगर उन्होंने सबमिट नहीं किया होगा तो एक बार आप डैशबोर्ड पे क्लिक कर लेंगे, होता है ना I R registration form पे, ठीक है ना, जो नए नए बच्चे होंगे सो। और जिन बच्चों ने एक बार रजिस्ट्रेशन करा लिया है उनको सिर्फ चॉइस फिलिंग करना है, उनको यहाँ पे चॉइस फिलिंग का आपको नेक्स्ट उनको ऑप्शन देंगे, हम आपको बता रहे हैं। लेकिन जो जो नए बच्चे अगर पार्टिसिपेट करते हैं उनको रजिस्ट्रेशन फॉर्म पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, जिन बच्चों रजिस्ट्रेशन फॉर्म पे क्लिक कर देंगे, फिर आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ ये सब तो दिया ही रहेगा। फिर आपको आपको क्या करना है, बहुत सारे चीज़ आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा। नए नए बच्चों के लिए बता रहे हैं कि क्या आप छत्तीसगढ़ का डोमिसाइल है, यस या नो, छत्तीसगढ़ की कैटेगरी क्या है, छत्तीसगढ़ का आपका स्टेट परमानेंट कास्ट सर्टिफिकेट आपको कहाँ का बना हुआ है, ये सब सारी चीज़ आपको यहाँ पे आपको नोटिफाई कर लेना है। नहीं होता एक तरीका से आपको, अब बाबू आपको बताने की कोशिश करिए यहाँ पे कि आपका अगर यहाँ पे छत्तीसगढ़ का डोमिसाइल अगर आप यस करते हो तो यहाँ पे गवर्नमेंट कॉलेज और प्राइवेट दोनों का देता है। अगर आप छत्तीसगढ़ का डोमिसाइल नहीं होगी तो सिर्फ आपको प्राइवेट कॉलेज का ऑप्शन देगा। तो ये सारी चीज़ माइनॉरिटी है कि नहीं, मुस्लिम, सिख, जैन, ये सब आप लोग को सिलेक्ट कर लेना है। फिर आपको अगर नए नए बच्चे होंगे तो फिर इनको पूरा ट्वेल्व की डॉक्यूमेंट्स में डेटा भरनी रहती है कि ट्वेल्व की आपकी कितनी आपकी मार्क्स आई है, ये सारी चीज़ आप लोग भर लोगे, ठीक है ना। उसके बाद से आई डिक्लेरेशन पे क्लिक करके फिर आगे बढ़ना पड़ता है। ये नए नए बच्चों के बता रहे हैं जिन्होंने आपका जिन्होंने नहीं पेमेंट किया और नहीं फर्स्ट राउंड में मतलब भाग लिया था, ठीक है। जैसे ही उसके बाद आओगे आप लोग सबमिट पे क्लिक कर लोगे, ये हम नए बच्चों को बता रहे हैं, हम अभी चॉइस फिलिंग करके भी आपको बताएंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे आपको क्या करेगी, आपको यहाँ पे सेव एंड फिनिश का आपको ऑप्शन देगा, यहाँ पे आपको सेव एंड फिनिश पे आपको क्लिक कर देना है। नए बच्चों के बता रहे हैं, जैसे ही उस पर क्लिक कर लो, क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे पेमेंट का ऑप्शन देगी। फिर आपको क्या करना है, आपको फिर आपको क्या करना है, आपको फिर यहाँ पे पेमेंट कर देना है। फिर पेमेंट करने के बाद तब चॉइस फिलिंग का मौका देगा। ये नए बच्चों के लिए हम बोल रहे हैं, लेकिन जो पुराने बच्चे हैं उनको डायरेक्ट आपको चॉइस फिलिंग का आपको मौका दिया जाएगा, ठीक है। तो जैसे ही अगर नए बच्चे हैं तो यहाँ पे लिखेगा आपका पेमेंट is successfully, अब आपको चॉइस फिलिंग का मौका देगा। लेकिन जो फर्स्ट राउंड में भाग लिए थे और जिनका सीट अलॉटमेंट नहीं हुआ था उन बच्चों का कैसा खुलेगा हम आपको दिखा रहे हैं, ठीक है। तो इस प्रकार के आपको चॉइस फिलिंग का आपको ऑप्शन खुलेगा। जो बच्चे एक बार अपना भाग ले चुके हैं उनको सिर्फ चॉइस फिलिंग करना है, तो सिर्फ उनको जैसे लॉगिन करेंगे उनको सिर्फ चॉइस फिलिंग का ही ऑप्शन दिखाई देगा। चलिए हम आपको चॉइस फिलिंग पर क्लिक करके दिखाते हैं। जिन बच्चों ने मॉप अप राउंड भाग लेंगे, जिनको फर्स्ट राउंड या सेकंड राउंड सीट अलॉटमेंट नहीं हुआ होगा, उस बच्चों को इस प्रकार की टैब खुलेगी। देख लीजिए एक बार, अब मत बोलिएगा कि सर ने बताया नहीं। चलिए उसके बाद आपको क्या करना है, आपको चॉइस फिलिंग पे आप पे क्लिक कर देना है आपको।
ध्यान से देखिए आपको चॉइस फिलिंग कैसे करनी है। सपोज that यहाँ पे आपको कॉलेज का नाम सर्च कर लेना है, ठीक है। तो चलिए हमने यहाँ पे कॉलेज का नाम हम यहाँ से सर्च कर लेते हैं। जैसे मान लीजिए कि हमको गवर्नमेंट कॉलेज डालना है अंबिकापुर या कुछ भी, तो आप लोग गवर्नमेंट भी लिखोगे तो बहुत सारी यहाँ पे कॉलेज आ जाएगी। देखिए यहाँ पे जैसे हमने गवर्नमेंट सर्च किया तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो यहाँ पे दुर्ग की कॉलेज हमारी यहाँ पे आ चुकी है, आ चुकी है नहीं, यहाँ पे आप लोग देखोगे। अब हमने यहाँ से इसको यहाँ पे, यहाँ से हम इसको ऐड कर लेंगे और ऐड करने के बाद यहाँ पे आप लोग अगर हम आपको ध्यान से दिखाने की कोशिश करें यहाँ पे, ओके बच्चों देखिए जैसे हमने उस पर क्लिक कर दिया, देखिए हमारे यहाँ पे कॉलेज की नेम आ गई। और चलिए हम यहाँ पे इसको हम यहाँ पे इस पे हम आपको क्लिक कर लेते हैं। आप लोग बोलोगे सर किस पे, इस पे हम आपको क्लिक कर लेते हैं। देखिए हमारे यहाँ पे, यहाँ पे हमारे एक कॉलेज हमारी यहाँ हमारी इधर आपकी सिलेक्ट हो गई। इस प्रकार आपको नेक्स्ट नेक्स्ट कॉलेज कर करके लास्ट सब आपको कॉलेज डाल डाल के लास्ट में आपको सेव एंड प्रीव्यू पे क्लिक कर देना है। फिर वहाँ पे जाकर फिर आपको आ, आपको एक बार नेक्स्ट नेक्स्ट कर करके आपको सेव सब हर कॉलेज डाल डाल के लास्ट में जितना कॉलेज आपको डालना है डाल, याद से सारे ऊपर सारे आप लोग गवर्नमेंट कॉलेज ही डालेंगे। अगर प्राइवेट डालना है तो आप नीचा भले डालें, लेकिन सारे के सारे बच्चे से बोल रहे हैं जिनको सिर्फ गवर्नमेंट के लिए ही ट्राई करना है तो ये पूरा का पूरा गवर्नमेंट ही डालेंगे, या जिनको अगर प्राइवेट ही चाहिए कम मार्क्स है तो ऊपर गवर्नमेंट डाल देंगे और और नीचे जो उनको प्राइवेट जो उनको चॉइसेस होगी वो कॉलेज आप नीचे आप लोग डाल सकते हो, ठीक है ना। तो चलिए यहाँ पे सेवन प्रीव्यू के बाद आपने जिस, जिस अपने पासवर्ड से लॉगिन किया है उसी पासवर्ड से फिर आपको क्या करोगे, आप लोग लॉक कर दोगे, हो जाएगी आपकी चॉइस फिलिंग, ठीक है ना। इतना बात आपका हम क्लियर कर दिए, ठीक है। तो इस प्रकार आप लोग यहाँ पे देख सकते हो आपको कैसे करना है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो गवर्नमेंट कॉलेज आप लोग यहाँ पे जिसको जैसा डालना है तो यहाँ पे आप लोग, आप लोग एक बार यहाँ पे क्लिक करके और ऐड पे क्लिक कर दोगे, देखिए आपकी कॉलेज आपकी ऐड होते जाएगी, इधर आपकी कॉलेज ऐड होते जाएगी, इधर ऐड होते जाएगी। इधर यहाँ पे देखो, यहाँ पे जो भी कॉलेज आपको लेना है, जैसे मैं आपका गवर्नमेंट कॉलेज आपका है पेंड्री राजनंदन का, इस पर हमने सेलेक्ट करके और हमने ऐड पे क्लिक कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पे आपकी, यहाँ पे आप, आप लोग देखोगे यहाँ पे आपकी इधर से इधर जो भी जितने कॉलेज है आपको यहाँ पे आपकी इधर ऐड होते जाएगी, इधर ऐड होते जाएगी, ठीक है ना। यहाँ से ऐड करते करते यहाँ से आपकी इधर ऐड होते जाएगी। तो आप लोग एक बार सीक्वेंस वाइज देखिए यहाँ पे आप लोग इधर आप लोग अपना मिला सकते हो, ठीक है। तो करने के बाद आप लोग लास्ट में क्या कीजिएगा, आप लोग सेवन प्रीव्यू पे क्लिक कर दीजिएगा, आपकी हो जाएगी। मतलब इधर से कॉलेज आपको सिलेक्ट कर लेना है, फिर ऐड पे क्लिक कर लेना है, फिर आपकी इधर कॉलेज ऐड होते जाएगी। जब इतनी सब कॉलेज ऐड हो जाती जाएगी होती जाएगी, लास्ट में सेवन प्रीव्यू पे क्लिक कर लेना है, फिर आगे जाके आपको लॉक कर लेना है, बस आपकी चॉइस फिलिंग हो गई। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। याद रहे हम आपको बता दें कब से कब तक आपको चॉइस फिलिंग कर लेनी है बच्चों। और याद रहे आपको जो चॉइस फिलिंग कब से कब से कर लेनी है, चौदह से लेकर आपको यहाँ पे आपको याद रहे ओके बच्चों, आपको चॉइस फिलिंग कब से कब तक कर लेनी है, तो आपको चौदह से लेकर आपको अट्ठारह के बीच आपको चॉइस फिलिंग आपको कर लेनी है, ठीक है।